हमने G S L V mark three का लॉन्च देखा है, मार्क टू का लॉन्च देखा है, पर मुझे एक हमेशा सवाल आता है कि मार्क वन को क्या हो गया, G S L V mark one कहाँ है, क्या वो लॉन्च भी हुआ है? इस चीज़ के ऊपर दो मेन थियरीज है। एक थियरी ज़्यादा पॉपुलर है और दूसरी थियरी को मैं सपोर्ट करता हूँ। Gareeb Scientist में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे G S L V mark one के बारे में। तो पहले GSLV के स्टेजेस समझ लेते हैं, वरना ये आपको समझने में प्रॉब्लम होगा। तो हम बात कर रहे हैं थियरी वन की। तो GSLV के देखो तीन मेन स्टेजेस है और साइड बूस्टर्स भी है। G S one stage, G S one stage जो है उसके ऊपर एक S one thirty nine solid booster है कोर में, उसके मतलब मिडल में। एस वन थर्टी नाइन मतलब solid booster one thirty nine tons of propellant के साथ, फ्यूल के साथ। ये बूस्टर एग्जैक्टली सेम है PSLV के बूस्टर की तरह। तो PSLV और GSLV Mark two, मैं मार्क टू ही रिफर करूंगा, सेम बूस्टर शेयर करते, कोर बूस्टर एस वन थर्टी नाइन। जो पहला फ्लाइट हुआ था मार्क टू का, उसमें उन्होंने एस वन ट्वेंटी फाइव इस्तेमाल किया था, तो थोड़ा छोटा बूस्टर। फिर उसके बाद एक कॉमन स्टेज पे स्विच किए वो लोग। उसके साइड में आप देखोगे स्ट्रैप ऑन बूस्टर्स है, मतलब ये बूस्टर्स उसको अटैच्ड है। ये बूस्टर सेपरेट नहीं होते, कोर से हमेशा अटैच्ड ही रहते हैं एंड तक। इसके ऊपर चार बूस्टर्स है जो है L forty boosters. L forty मतलब liquid boosters with forty ton propellant. इसके नीचे विकास इंजन लगा है, तो ये हाइपरगोलिक फ्यूल इस्तेमाल करते हैं। तो चार विकास इंजन और बीच में कोर एस वन थर्टी नाइन, ये बनता है फर्स्ट स्टेज। ये पूरी चीज एक साथ अटैच रहती है। उसके बाद आता है लिक्विड स्टेज यानी जी एस टू स्टेज, जो एक लिक्विड बूस्टर है एक विकास इंजन के साथ। अगेन ये ऑलमोस्ट सिमिलर है PSLV के सेकेंड स्टेज की तरह। पर एक इंटरेस्टिंग चीज है GSLV Mark two के बारे में कि ये हॉट स्टेज करता है। मतलब आप देखोगे स्टेज वन और स्टेज टू के बीच में एक मेश्ड इंटर स्टेज है, मतलब वो आपको इंजन दिखता है देखो अंदर का। ये इसलिए क्योंकि क्योंकि GSLV Mark two hot staging करता है। हॉट स्टेजिंग मतलब सेपरेट होने से पहले ही इंजन फायर करने लगेगा। आप इस वीडियो में देख सकते हो। ये इसलिए ताकि उन्हें सेपरेट मोटर्स ना इस्तेमाल करे फ्यूल सेटल करने को। अभी थर्ड स्टेज होता है GSLV Mark two का, वो है जी एस थ्री स्टेज यानी क्रायोजेनिक स्टेज। क्रायोजेनिक स्टेज में क्रायोजेनिक फ्यूल है। क्रायोजेनिक मतलब क्या? क्रायोजेनिक मतलब ऐसी चीज आप जो बहुत ठंडे टेम्परेचर पे स्टोर करते हो, जैसे लिक्विड ऑक्सीजन और लिक्विड हाइड्रोजन इस केस में। ये स्टेज ही मेन चीज है थियरी वन की, पर आता हूँ। उसके ऊपर है सैटेलाइट रहेगा और फेयरिंग, फेयरिंग भी ऑलमोस्ट सिमिलर PSLV की तरह, इसलिए मैं मजाक मजाक में Twitter पे इसे PSLV Mark two कहता हूँ। अगर आप Twitter पे फॉलो करते हो आपको पता है। उसी बहाने मेरे को INSTAGRAM वगैरह पे फॉलो कर दो प्लीज ज्ञान के लिए। पर एक चीज़ नोट करने लायक है कि जो GISAT का लॉन्च होगा उसके साथ ISRO एक बड़ा फेयरिंग टेस्ट कर रहा है, जो एक ओ जी फोर मीटर फेयरिंग है। पर ये फर्स्ट टाइम नहीं उड़ने वाला था। जो पहला इंडिजिनस क्रायोजेनिक टेस्ट होने वाला था ना डी थ्री, उसमें भी उन्होंने ट्राई किया था एक बड़ा फेयरिंग, पर वो पूरा लॉन्च फेल हुआ तो। बट आई थिंक वो फेयरिंग का पार्ट जो था वो सक्सेसफुल था। अभी जो पहले पहले GSLV launch हुए थे उन्होंने यूज किया था एक रशियन इंजन इस स्टेज में, क्रायोजेनिक स्टेज में। रशिया का specifically K V D one M engine, ये रशिया अपने प्रोग्राम के लिए डेवलप कर रही थी, पर बाद में वो नहीं यूज किए उन्होंने। तो इनिशियल अग्रीमेंट था कि रशिया और इंडिया साथ में काम करेंगे और रशिया हमें दो इंजन बेचेगी और पूरा टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करेगी ताकि हम पूरा इंजन हम बिल्ड कर सके हमारे एंड से। पर हुआ कांड और अमेरिका ने सैंक्शंस डाल दिए ये कह के कि हम इसे मिसाइल बिल्ड करने यूज़ करेंगे। मतलब सेंस ही नहीं करता कौन सा मिसाइल क्रायोजेनिक स्टेज इस्तेमाल करता है। उन्हें बस हमारा प्रोग्राम का डेवलपमेंट रोकना था और स्लो करना था। तो फिर वो पूरा डील गिर गया। अब इस पॉइंट पे जब डील हुआ था, कुछ टाइम के बाद हमारे साइंटिस्ट थे रशिया में, उनके साथ काम कर रहे थे, सीख रहे थे वो इंजन कैसे बनता है। फिर वो डील रिवाइज हुआ कि अभी हम टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं करेंगे, हम और इंजन आपको बेच देते हैं। तो उन्होंने और कुछ इंजन बेच दिए और जो भी इनकम्प्लीट नॉलेज था हमारे साइंटिस्ट के पास वो वापस आ गए हमारे साइंटिस्ट इंडिया में। और फिर भारत में ही उन्होंने खुद अपना एक इंडिजिनस क्रायोजेनिक इंजन बनाया। अब उन्हें काफ़ी सारी चीज़ें अपने से सीखने पड़े, काफ़ी सारी चीज़ें एक्सपेरिमेंट करने पड़ी, क्योंकि वो लोग इनकम्प्लीट नॉलेज के साथ आए थे, राइट। और फिर हमने खुद का क्रायोजेनिक इंजन उड़ाया जिसका नाम था सी ई सेवन पॉइंट फाइव। अब ये पहले मिशन पे तो फेल हुआ, जो जी ए, जो डी थ्री मिशन था, पर बाद में 2014 में, 2014 में ये फाइनली सक्सेसफुली फ्लाई हुआ और सक्सेसफुली परफॉर्म किया जैसे उन्होंने एक्सपेक्ट किया था। तो ये स्टेज एज इज था, मतलब उन्हें कुछ मेजर चेंज नहीं करने पड़े GSLV को रशियन से इंडिया में, और उन्होंने मेक श्योर किया कि वो स्पेसिफिकेशन सिमिलर रखे, फिर चाहे वो थ्रस्ट हो या स्पेसिफिक इंपल्स हो, जो भी है। अगर आप फोटोज देखो तो ये इंजन काफ़ी सिमिलर लगते हैं। आप कह सकते हो ये डिराइव्ड है रशियन इंजन से, पर मुझे नहीं पता मैं कैसे समझाऊं। और इस चीज़ के ना इतने पिक्स ही नहीं है। गूगल ने, गूगल पे आप सर्च करोगे कस स्टेज यानी क्रायोजेनिक अपर स्टेज सी यू एस, तो आपको कोई स्कोडा का इंजन मिल जाता है, कार इंजन। और सी सेवन पॉइंट फाइव सर्च करोगे तो उतने पिक्चर्स ही नहीं मिलते हैं। उसके बाद रिसेंटली तो हमने खुद का एक और भी पावरफुल इंजन डेवलप किया जिसका नाम है सी ट्वेंटी, जो दुनिया का सबसे powerful upper stage cryogenic engine है। और ये शायद जल्दी स्पेस एक्स का रैप्टर जब उड़ेगा तब वो बन जाएगा, बट एनीवेज वो काफ़ी अच्छा है जो सी ट्वेंटी है G S L mark two के ऊपर, मार्क थ्री के ऊपर सॉरी। तो ऐसा अज्यूम किया जाता है, या एक पॉपुलर थियरी है, ISRO के डॉक्यूमेंट में भी एक मेंशन्ड है कि मार्क टू इंडिजिनस यानी इंडियन क्रायोजेनिक स्टेज के साथ और मार्क वन रशियन स्टेज के साथ, ऐसा एक पॉपुलर थियरी है। मतलब एक ISRO का डॉक्यूमेंट भी है जिसमें वो ऐसे एक्सप्लिसिटली मेंशन करते हैं, तो ऐसे हम समझ लेते हैं। पर दूसरी थियरी ये है, और ये एक बुक से आता है जो ISRO के लेजेंड्स ने लिखा है जिसका नाम है, आपने सुना रहेगा, from fishing hamlet to red planet करके, फ्री बुक है ISRO के वेबसाइट के ऊपर। तो उसमें एक पैराग्राफ है, उसमें वो मेंशन करते हैं कि GSLV Mark 1 जो होने वाला था वो बेसिकली PSLV होने वाला था, पर उसका थर्ड स्टेज क्रायोजेनिक स्टेज होगा। मतलब ये साइड बूस्टर्स का भी लफड़ा नहीं होता, जस्ट एक एग्जैक्ट PSLV पर जो अपर स्टेज है, जो थर्ड और फोर्थ स्टेज को रिप्लेस करेंगे एक क्रायोजेनिक स्टेज से जैसे अभी है, पर साइड बूस्टर्स नहीं होंगे। और इसका ये था कि वो 1500 केजी तक भी लेके जा सकता है। पर इसका मेन एम ये था कि उन्हें common cryogenic stage develop develop करना है जो PSLV पे भी काम करे और GSLV पे भी काम करे, पर वो उन्हें फिजिबल लगा नहीं और मार्क वन कभी प्रोग्रेस किया नहीं। ये एग्जैक्ट स्टेटमेंट है that mark one was not progress. तो इसका मतलब ये हुआ कि GSLV Mk1 शुरू होने से पहले ही खत्म हो गया। तो ये दो थियरीज मैं आपके सामने डाल रहा हूँ, अभी आपको जो समझना है समझो। मुझे तो ये प्रॉपर लगता है, क्योंकि आप अगर ISRO का वेबसाइट भी देखोगे तो सब GSLV को GSLV Mark two define किया है और नए वाले लॉन्चेस को जस्ट GSLV, ना मार्क वन ना mark, only GSLV। Even उसका टाइटल उस वेब पेज का GSLV। तो पता नहीं किस पे विश्वास करे अभी। ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी। जय हिंद जय भारत। हो सके तो मेंबर बन जाओ। Special thanks to Kartika Deval, Butla Chaitanya, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Harman Sangha, Narayan Prasad, Sumit Ronda, Himanshu Shankar, Gaurav Bajaj, Gagandeep Bhatia, Siddharth Krishnan, Sachin Yadav, Khushbu Mehta, Akash Patel, एक एनोनिमस, तन्मय देशपांडे, विक्रम वर्मा, अभिषेक श्रीवास्तव, निशन कुमार, प्रिंस बंसल, विनय अग्रवाल और प्रीतम। सब मेंबर्स को बहुत शुक्रिया।